अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले एप जो दूसरों पर कीचड उचालते हैं वो खुद कीचड में होते हैं ना तो महारी मती मारी गई जो महतार से दिवाली मिलना आगी आज के बाद मैं ही घर में कदी पगना धरूं चाल हूं जै राम जी के अरे भाविसा देबर सा मारी भाविसा को नराज कर दिया आपने भाविसा गई तगड़ी आक्टिंग कर डाली आपने तो भाविसा मजो ही आगे हो अरे हर साल राम दिला में के के करोल मैं ही करूँ वाव पर थारे घर में तो पुरी मसाला फिल्म जाल रही है अरे बाविसा इस मसाली में तो अभी और तड़का बाकी है फिर देखते जा ना बस कैसे तेखूंगी थारा देवर्तोमन घर में भुसनी ना देगा बाविसा बस थोड़ी दिन की बाद हो रहे फिर इस गर पे महारा ही राज होगा और फिर देखना भारी मर्जी से लोग आवेंगे और भारी मर्जी से लोग जावेंगे बागी थे जयानेओ अच्छा कम्मा गणी थेंक्यू आणा अ अना बाई अलिया रोनेंसे कोची नहीं होगा कि ऐसे लोगों को जवाब दिना सिखो कोई ऐसे कैसे तुम्हें कुछ भी कह सकता है मुझे सोशी है वेची कि आज आपने मेरा यकीन किया और आपने भी मान दिया कि मैं गलत नहीं थी आज आपने मेरी दरफदारी की अपनी पायल की दरफदारी की मैं जानती कि आज भी गई ना गई आपके दिल में मेरी लिए प्यार जिन्दा है मैंने वो किया जो एक जीजा को अपनी साली के लिए करना चाहिए था प्रिदी ने हमारे परिवार के लिए जो कुछ भी किया है उसके सामने तो एक कुछ भी नहीं है मैंने सिर्फ फिदी के लिए तुम्हें इस घर में रहने की जासत दी तो प्लीज अपने मन में कुछ और मकलान तुम्हारे लिए जो मैं सोचता था वो एक पीता हुआ कल है और आज का सची है कि मैं विदी से प्यार करता हूँ और राने वाले कल का सची है सिंदगी पर मरते तम तक अपनी आखरी सांस तक विदी से प्यार करता रहोंगा मैं जानती हूँ पेची आपको कोई फर्ट नहीं पड़ता है पर मुझे पड़ता है क्योंकि मेरी कोई गलती नहीं थी कि इतनी बड़ी सजा मिली मुझे अजितने दूर के रिष्टेदार मुझे इस तरह की बाते सुना कर गए और भी लोग ताने सुनाएंगे मेरे चैडितर पर ओंगलिया उठाएंगी जाएगी और मुझे सब कुद सहना होगा पर जब आप सोचने होंगे उनके मुवबन कराने के लिए पर आज आप मेरे साथ खड़े रहे उस बात के हिसान मैं सिंदगी पर नहीं पूरूँगी बस मा के हने तक आप मुझे बर्दाश केजिए तिक आती ही महीं आसे चलिशे दूर उसल्चने बर्दाश के मैं एस दुआ है व्ष्व करेंगे बर्दाश के लिए में आसे जहाँ पर खड़िए तुमसे तो सीखा है थायंक्स क्या देख रहा हैँ तेख रहा हूं कि ये खाओ अब भरेगा खाओ तो तब भरेगा, जब मुझे चाठ खाने को मिलेगा. डॉक्टर ने का है. अच्छा? वो डॉक्तर पागलो का डॉक्तर है? कोई चाठ वाट ने मिलेगी, चाठ में खट्टा होता है. खट्टा खाओगी तो थाव बनने में और वक्त लगेगा. अचे चलो, चाठ का एक सब्सिट्ट्यूट है मेरे पास, आके बंद करो, हारे कारोना. कहां चले गया, कब तक आके बंद करो, ता वीट करा रहे हो, वीट जी, आगया, आके बंद रखो. का आप करो, आईस्ग्रीम बेटर दें चार. Ayse Krim? 한य यार है आपको तुम्हारी बाते होल जाओ, यह हो निसाटा जया शेइस तो इक से ना हलो यहह व के शोर शोर फ्टेजा ए ना, थेंक य। थेंक य। थेंक य। थेंक य। क्या हो अबिजी थाथ खुश लग रहा है विधी हमारा दूसरा ओर्डर भी कंवा हो गया अब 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 जगत राम गुप के साथ हो अटेल में अब जो खाना बनेगा वो प्रतीवा मसालों से बनेगा अब से ठीक है पर मुझे नीचे दो तारी है यह चक्कर आ रहे है अरे यह क्या कर दिया आपने आई सीम किरा दी इतनी अच्छी ख़बर सुनाई थी अब मोमीठा कैसे करेंगे हाँ बताएए आप कैसे करेंगे मोमीठा पीजी मैं में तो मोमीठा कर लिया हम तुम्हारा भी करो आप भी आप भी आप भी आप मैच्रिलेशन्स पादना कुछ ज्यादा ही प्यार पनफ गया है दीदो अर बेची के बीच में हम वो मेरी तरफ कभी नहीं आप भी बोलकर के उन्होंने जो कुछ भी क्या है ना वो विदी के लिए किया मेरे लिए नहीं उनका तो यह भी कहना कि मैं उनके लिए सिर्फ उनकी पत्ती की बहन हूँ और कुछ नहीं चाब अंटीजी पानि अंटीजी पानि पानि यह पानि यह पानि यह पानि यह पानि नहीं मिलेगा तो तुम्हारी जान चली जाएगी अगर सूचो वेद को यह लगे कि उसके बिना तुम्हारी जान चली जाएगी तब उसके मन में प्यार चाकेगा कवी रितय बेटा है मेरा उसके एहम को ठीस लगी इसलिए वो नाराज है तुमसे अब तक सूचो ऐसा कोई कारण बने जिसके कारण वो तुम्हारी पास आने के लिए मजबूर हो जाए तु वेद को तुमसे पहली नजर में प्यार हुआ था तब की बात और थी पर अब वीधी ने अपने भले होने का मखोटना पैन कर उसे प्रभावित कर दिया है अब उसे वही सब अच्छा लगने लगा था पर आज तुमने खुद देखा जब तुम्हारी बेज़त्ती हो रही थी तो वेद पर असर पड़ा इस बात को भले ही वेद कोई और नाम दे तुम ये मत भूलो कि कहीं न कहीं इसकी वज़े वो प्यार है जो उसके अंदर चुपा हुआ है तुम्हें चोट लगेगी तो उसे दर्द मैसूस जरूर होगा और वो तुम्हारे पास जरूर आएगा थैंक यू आंटी जी एक भार को तुम्हें बिलकुल हिम्मत आर गे थी पर आपकी बातों ने एक नया जोश पर दिया मेरे अंदर अब मैं वेद जी को ज़रूर अपनी तरफ कर लूगी थैंक यू मैं जो भी कर रही हो ना सिर्फ और सिर्फ इसलिए कर रही हूँ क्योंकि तुम ने कहा था कि मेरी भेहन ने मेरे साथ ना इंसाफी किये मैं सब कुछ परदाश कर सकती हूँ पर ना इतसाफी ने क्या हुआ क्या बोल रहे हूँ क्या है अब आदीदी आपके इस लड़ू को दूसरी डील भी मिल गई हाँ मेरे प्यारे लड़ू राजा सही कहो है कि केती करें न बिजनी जाए विद्या के बल बैठी ओखाए विद्या केबल बैठी ओखाए विद्या तो मुझे आपके इस विदी से आई है मेरा तो सिर्फ बल था अब इदरा जी तो सुनो महारे प्यारे लड़ू और लडूली लडूली काम में तो तुम डोनों गुल खिला ही रहे हो अब इस घर के आंगन में भी गुल खिला दो बाकी तो बहूं से तो हम्हारे को उम्मीत को नए पर तुम दोनों हो जब इस घर के आंगन में एक लड़ू की किलकारिया खिला सकत हो तुम दोनों देरी ना करो हुझ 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 नेकी और पूच-पूच वदी आज तक मैंने आपकी किसी बात को मना किया कि आपका हुकुम सारा को विदी चुना तुमने बुदी ने क्या आगा चलो तुमसे बात कर लिए कितनी बार माफ करूं सुंदर हर बार तुमसे यही गलती होती है लड़ू मरगोतार जरब और हर बार पिछली बार से भी जादा नुकसान होता है क्या है ना कोई भी काम ना आजकल तुमसे धंग से ही नहीं हो पाता है भावी क्या हुआ क्या बताऊं दीदी सा करवा चौत वाले दिन इसे एक काम सौपा था मैंने पर वो भी काम इससे धंग से नहीं हो पाया कितना नुकसान सहूं मैं पर ऐसा कौन सा काम दे दिया था जो इसके दस साल के तजरुबे से भी पूरा नहीं हो पाया क्या पता हूं दीदी सां बिना ठीक से बजट बनाए काम करता है हर बार घाटा होता है इस बार ना दीदी सां लागत भी पूरी नहीं होगी शान तो जाओ भावी देखो मैं तो कहे हूं कि अब दुकान का जिम्वा लड़ू और लड़ूली को देदो और तीर ख्यातरा पर निकल जाओ फिर देखना आप चार महीने में इतना फाइदा देखने को मिलेगा कि पिछले चार सालों में ना देखा होगा थारे में जी अब क्या बोड़ रहों गो दीदी सां जी बेज क्यों समाले का दुकान? इक तीस सालों से जो महरे पती ने दुक लखन की मार्केटिंग और वेद की तो इतना फाइदा हो रहा है भाभी भाभी क्या हो रहा है यहां पर रिक्ये बताओ धरे को किये हुआ देवर्सा जब बहुत इधी साना वेद को दुखान सोपनी की बात कर रही है अब उस रामचन जांजरवार भीका नेर वाले कोई देख लो जबसे उसके बाइस साल के बेटे ने दुकान समाली है क्या रंग जमाया उनके नहीं वेपार में नहीं बात सुंदर और लखन की तो इंको बोलिये कि वेद के साथ कुछ दिन काम करके वेपार का नया तरीका सीख लें है कि आझ है आज़र जो है यह अर्फ बॉट इदी क्या बूल रहा है अब सुंदर बया पिछले दस साल से दुकान संमाल रहे हैं मैंने तो बस अभी अभी शुरू ही किया है और मैं पिछले साथ साल से दुकान देख रहा हूं वेद को भी एक महीना हुआ है देन बोट अब और आप ऐसे बोल रही है, मैं कौन सा सुंदर और लखन को दुकान से निकालने को कह रही हूँ, मैं तो ये कह रही हूँ कि ये दोनों थारे साथ चल के देखें, और क्या, एजी, जे, गड़ान नहीं आता मसा लगा रहा है, चलो लक्स, इस बारे में सोचोंगी दीदी साथ, बुख दीदी, आप मैं कभी-कभी कुछ भी बोई जाते हूँ, नीचा के बात सुन, हारी बुख दीदी हमेशा सच बोलती है, और सची बात अगर दिल में कील की तरह चुपने लगे, तो समझो रिष्टा कमजोर पढ़ रहा है, बहुत बुरा लगा होगा सुन्दर भईया और लखन भईया को, उनकी इतने सालों के महनत के बाद ही, बिजनस इस टेज पर है, कि आप इसे आगे बढ़ा पा रहे है, रुबा दीदी मीना, आपसे बहुत पयार करती है, इसलिए ये सब बोल गई, पर हमारे लिए सबका साथ रहना बहुत जरूरी है, तब भी हम आगे बिजनस को बढ़ा पाएंगे, नई बुलंदियों पर ले जा पाएंगे, ताकत तब भी आती है, जब पांचों उंगलिया एक साथ मिलकर, मुट्धी बन जाती है, कितनी फिकर है तुम्हे सब की, पर हम मैं चाहता हूँ, कि तुम सिर्फ मेरी फिकर करो, याद है ना, वो आदी दिने क्या का था, छोटा लट्डू, आप बीना, बहुत नौटी हैं, जब देखो शुरू हो जाते हैं, तुम शुरू होना है कहां दे रहे हो विधी, अरे फिची, बहुत काम है, और जल्द अरे सुनो ना, विधी, विधी, बड़े सरवन कुमार बने फिरते थे, देख लिया न, कैसे उतारी एज़्जत थारी माने, और थारी भुवसाने, बस कथा नालायक और उल्लो नीका, बाकी सब कह डाला, याद रखना पती जी, महारी बात की गाठ बान लो, तलवार का घा अरे कोनी? अर्थ थारे पे तीर पे तीर चलें हाज, वो भी जहर भरी बातों के, वाकी थे स्याने हो अरे, अरे, क्या कर रही हो? कहा जा रही हो? माई के जारे हो रहने के लिए कम सी कम थारे साथ यहां रहकर अब मान तो ना सहना पड़ोगो अब मारे अंदर परताज करने का सबर को नी तेख अड़े रो ऐसे हाथ पे हाथ धरे जिस वेट को बचपन से बारा डाडला कहते थे ना मारे धरे को अबनी इथकान के अंदर नोकर बना के रखे का इसे कुछ नहीं उगा पीवी जी मैं देखता हूँ के मुझे कॉन नोकर बना के रखता है बढले ही ये लोग मुझे गधा समझे पर मैं भिन्हें तिखा दूगा कि मैं क्या चीजू। पतिसा, तारे को महारी सौपती जी, इस आपको आप भुझन मत देना, सबको बता देना, इसे कदे कोनी. फीची, ये सब, इतने दूर क्यों है विती, आपको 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